राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी जी ने जैसा कि अपनी स्टेटमेंट में Congress के हमारे कार्यकर्ता उनसे ये अपील करी है उनसे कि अधिक से अधिक राहत कार्य में Congress के कार्यकर्ता अपना योगदान दें, ऐसा Congress पार्टी संकल्प लेती है। We will start with the main issue of the other issue of our press conference now. आज का जो हमारी प्रेस वार्ता का जो मुद्दा हमने लिया है Agniveer योजना को लेकर, आपने देखा होगा कि पिछले 3-4 दिन से तमाम अखबारों में, खबरों में एक बात आ रही है कि फौज का इंटरनल सर्वे सेनाओं में किया गया है, जिसमें अग्निपथ योजना को के बारे में बहुत सी खामियां, हमारे देश की सेनाएं बहुत सी खामियों का सामना कर रही हैं और इन खामियों को किस तरीके से ठीक किया जाए उसके बारे में अलग अलग अटकलें इन जो इंटरनल सर्वे, जो आर्मी का इंटरनल सर्वे जिसको कोट करके सारे अखबारों ने ये अपनी खबरें प्रकाशित करी हैं, उसमें कुछ बातें निकल के आई हैं कि जिन कदमों पर मंथन किया जा रहा है कि ऐसे कदम उठाए जाएं कि अग्निपथ योजना की जो खामियां हैं उनको, त्रुटियों कैसे दूर किया जाए, जिसमें उदाहरण के तौर पे कहा जा रहा है कि 4 साल से बढ़ाकर Agniveer का टेन्योर 7 साल किया जाएगा, या 25% रिटेन करने की बजाय 60 से 70% अग्निवीरों को रिटेन किया जाएगा, या जो ट्रेनिंग पीरियड है वो 24 हफ्ते से बढ़ाकर 37 से 42 हफ्ते किया जाएगा। ये 3 बातें निकल के आ रही हैं खामियों के अलावा कि ये ऐसे कदम उठाए जा सकते हैं, इन पे मंथन हो रहा है। तो सबसे पहले तो भारतीय राष्ट्रीय Congress स्पष्ट करना चाहती है कि ये स्कीम अग्निपथ योजना, Agniveer भर्ती की योजना पहले दिन से हम कहते रहे हैं कि पूर्णतः ये योजना ना देश हित में है, ना देश की फौज के हित में है, ना देश के नौजवान के हित में है, ना देश की सुरक्षा के हित में है। और हमारी पहले दिन से मांग रही है कि इस योजना को रोका जाए और फौज की पक्की भर्ती दोबारा से शुरू करी जाए। और ये जो पार्शियल रोल बैक की जो ये बातें आ रही हैं मीडिया में, हम इस तरह के अगर कोई सुझाव आ रहे हैं तो हम उनको रिजेक्ट करते हैं। सरकार इस योजना की खामियों को स्वीकार करते हुए अपनी गलती स्वीकारे और पूर्णतः इस योजना को वापस लिया जाए पूरी तरीके से। और पक्की भर्ती जो अग्निपथ योजना 2022 से पहले होती रही देश की फौज में 1947 से लेकर 2022 तक, उस पक्की भर्ती को पूर्ण रूप से दोबारा से शुरू किया जाए। ये आधी अधूरी जो बातें चल रही हैं इनसे काम चलने नहीं वाला। ये एक योजना देश की फौज के लिए बड़ी घातक योजना साबित हुई, ये रिपोर्ट्स बता रही। आपने देखा होगा, आपके बहुत से अखबारों ने उन रिपोर्ट्स को प्रकाशित किया है। वो सारी बातें सत्य साबित हुई जिन बातों को लेकर हमने आपके बीच में बार बार इस सरकार को आगाह किया था जब ये योजना सरकार लेके आई थी। पहला सवाल जो आया, ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, हमने हमेशा उठाया। इंटरनल रिपोर्ट में, फौज की इंटरनल रिपोर्ट में आया कि Agniveer जो हैं उनके बीच में जो जज्बा पहले हुआ करता था फौज में, एक दूसरे से के साथ सहयोग करके चलने का जज्बा, एक दूसरे पे जान न्योछावर करने का जज्बा, देश पे जान कुर्बान करने के जज्बे के साथ साथ एक दूसरे पर जान न्योछावर करने का जज्बा, किसी कोई अगर घायल हो गया तो किलोमीटर पे किलोमीटर उसको अपने कंधों पर लेकर सुरक्षित जगह पहुंचाने का जज्बा, ये जो सारा जज्बा होता था, फौज की रिपोर्ट ये बता रही है कि इस जज्बे में कमी आई है और क्योंकि 25% ही रखे जाएंगे, बाकी सबकी छुट्टी कर दी जाएगी। आपस में प्रतिद्वंदता और प्रतिस्पर्धा का माहौल अग्निवीरों में बन गया है, जो कि फौज की, किसी भी फौज की मजबूती के लिए और मनोबल के लिए अच्छा नहीं। और ये मैं आपको बता दूं कि फौज की सबसे बड़ी अगर हथियार किसी फौज के पास होता है तो उसका मनोबल होता है। किसी भी हथियार से बड़ा अगर कोई हथियार है तो फौज का मनोबल है। और ये Agniveer योजना फौज के इंटरनल सर्वे बता रहे हैं, जैसे सारे अखबारों में आया है, कि उस मनोबल के लिए और उस आपसी तालमेल, भाईचारे की, सहयोग की, आपस में एक दूसरे के लिए मर मिटने की भावना में जो गिरावट आई है, ये सबूत है इस बात का जो हमने शुरू से कहा था कि ये दूरदर्शी सोच के साथ ये योजना नहीं लाई गई। दूसरी बात, एक और बात आई है निकल के, ये इसमें आई कि जो ट्रेनिंग है वो ट्रेनिंग सफिशिएंट नहीं है।
6 महीने की ट्रेनिंग यानी कि 24 हफ्ते की ट्रेनिंग से जो Agniveer उनकी जो परफॉर्मेंस है वो ट्रेनिंग फौज ने पाया है कि वो ट्रेनिंग सफिशिएंट नहीं है और इसीलिए ट्रेनिंग का जो पीरियड है उसको बढ़ाकर 37 से 42 हफ्ते, 24 हफ्ते से बढ़ाकर 37 से 42 हफ्ते करने की बात कही जा रही है।
तो Congress पार्टी की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है जिसमें Deependra Hooda Agniveer योजना को लेकर सवाल उठाते हुए नजर आ रहे हैं और सरकार से Congress पार्टी ने मांग की है कि Agniveer योजना को खत्म किया जाए, एक बार फिर से नए सिरे से जैसे 2022 से पहले बहाली होती थी उसी प्रक्रिया से बहाली की शुरुआत की जाए।